के चलुँ ब्रोपॉगेटेर नॉगे। पोजिटीव एकस्सी रिफर्जेंटड वाई इस एक वेशे day डिए अब आगल सी नहीं भी बताया था। तभी दो physician कि देखके हम पता कर लेते हैं कि वेब पोजेटिव एकस्स में जा रही है एक स्पीड अब दे वेव Speed निकालना, Speed निकालने के मैंने आपको दो तरीके बताया है, पहला वो तरीके बताया हूँ, Shortcut, Short Time में, Shortcut क्या है, यह Speed निकालने का, Coefficient of T, Coefficient of T, divided by Coefficient of X, तो T का Coefficient कितना बोलो, माइनस 4X, और माइनस भी नहीं लिक होगे, तभी भी मैगनिचूड में आ जाएगा, और X का Coefficient कितना है, 0.5 Pi, यह Pi है याद, तो Pi ने Pi को, और यह 10 से multiply कर दियो, तो यह आ जाएगा, 2, मतलब 8, माइनस 8 मीटर पर सेकेंड, वेव जो है, वो पोजेटिव X-axis में जा रही है, मतलब माइनस 8, तो A option सही है, तो यह तो पहला तरीका हुगा, अब जो इसको, जो यह में जानता, जो यह ट्रिक नहीं जानता, वो कैसे करेगा, उसको भी मैं करके आपको दिखा रह करेगा, Y is equal to A sin omega t minus kx से compare करेगा, चलो, इसे से compare करने पर, speed निकाने का क्या formula, frequency multiplied by wavelength, वो frequency निकालेगा, फिर wavelength निकालेगा, फिर दोनों को multiply करेगा, तब जाके speed आएगा, और उसकी जो life है, वो बाहरा के exam के बाहरा के रहेगा, तो यह याद रखो, यह वाला trick, अब चलो इस का coefficient कितना बोलो, 4 pi है, तो omega, omega की value आ जाएगी, 4 pi, और omega होती है, 2 pi frequency multiplied by 4 pi, तो pi ने pi को 2 ने 2, मतब frequency आ जाएगी, 2 hertz, यह, चलो, अब के का compare करो, k, k की value x, 0.5 pi है, तो k is equal to 0.5 pi, तो 0.5 pi जो है, कि 2 pi lambda के equal होता है, मतलब 0.5 pi, इसका मतलब यह हुगा, कि pi ने pi को, तो lambda की value आ जाएगी, 2 upon 0.5 आ जाएगा, बराबर है, तो 10 से multiply करो, तो point हट जाएगा, और 2 times, मतलब lambda is equal to 4 meter आ जाएगा, that is the lambda, and that is the frequency, तो speed आ जाएगी, frequency multiplied by lambda, 2 multiplied by 4, multiplied by 8, तो this is the speed, तो यह वो traditional method है, इतना solve करोगे, इतना